By Sale Signal Software में आप सबी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम आइनालिसिस करेगे सौफट्वेर का काम केसा करता है और केसे वो confirmation देता है इससे पहले हम आपको बोलते हैं कि हमारी सेनल को like करिए, share करिए, subscribe करिए क्योंकि हम इस सेनल पर free में live event करते रहते हैं और आपको signal, buy या sell देते रहते हैं वो भी बिल्कुल मुफ्त में, बिल्कुल free में और आपको कुछ profit करवाते रहते हैं इसलिए और अगर कुछ जानकारी चाहिए तो contact काम कर सकते हैं आये देखते हैं software का काम कैसा करता है आपने देखा होगा बहुत सारे software मार्केट में मिल जाते हैं पर confirmation buy, sell, buy, sell, buy, sell करवा कर आपको confuse कर देता है पर हमारा software यहां confirm कराएगा कि यह trade सही है या फिर गलत है जैसे कि यह green color का arrow बना है वो buy signal है, buy signal confirm है उसका reason यह है कि buy के पहले एक उपर की side arrow डाला बहुत सारे software में आपको target मिल जाते हैं एक, दो, तीन पर वो एक confusion है पर हमारा software आपको जब तक यह पूरी rally खतम नहीं कर देता है तब तक आपको बार-बार बोलता रहेगा कि और उपर जाएगा, और उपर जाएगा, और उपर जाएगा किसे बोलता है, जैसे कि by दिया, confirmation दिया, यहां आगे जाकर आपको बोला, और उपर जाएगा, hold रखिये यहां आगे जाकर आपको again बोला, और उपर जाएगा, hold रखिये वेसी ही तरह sale में भी जितना भी maximum rally नीचे की तरफ जाएगा वे इतना maximum rally निकल कर आपको देगा उसमें से profit करवाएगा जैसे कि ये sale है पहले तो हम confirmation check करेगे कि confirm है या unconfirm है तो confirmation के लिए हम check करेगे उसके back में जाकर अगर downside blue triangle लगा है तो हम sale में काम करेगे अगर नहीं लग union हो तब हम trade करेगे अब यहां आपको बोला sale कर दिया आपने यहां आगे जाकर software ने बोला और नीचे गिरेगा hold रखिये यहां आगे जाकर आपको फिर से बोला और गिरेगा hold रखिये तो और यहां something यहां मतलब कि उपर की side triangle आया मतलब कि वहां से आपको exit कर लेना हम एक दूसरा भी verification लेते हैं जैसे की जैसे की seat number two में जाकर हम check करेगी कि यह buy signal double verify है या फिर नहीं है तो हम check करेगे यह white color की line को अगर यह white color की line से market उपर है तो मतलब कि यह double verified trade है और बहुत अच्छी तरह से यह उसकी accuracy level बड़ा देगा अगर यह seat number two में भी verify है तो मान लिजे मैं कोई दूसरा example देता हूँ titan का जैसे की यहाँ buy signal है पहले check करेगे confirmation को confirmation यहाँ उपर की side arrow लगा है साथ में निचे की side सभी green indicator हो गये है तो बहुत अच्छी बात है अब यहाँ जाकर हम check करेगे again आपको बो बोला और उपर जाएगा hold रखिए again आपको बोला hold रखिए और उपर जाएगा और उपर जाएगा जैसे जैसे market का पूरा रेली खतम नहीं होता है तब तक software आपको बोलता रहेगा कि hold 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 इसी तरह sale में भी बोलता रहता है hold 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 और उसका double verification के लिए हम seat number two में जाएगे तो seat number बटू में आपको यहां white color की line यहां दिख रही है मतलब कि यह market से उपर ही चल रहा है यह white color की line उनसे उपर चल रही है market मतलब कि यह double verified trade है बहुत अच्छी तरह से उसने moment दिया और उपर की तरफ भागा तो अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप हमें contact कर सकते ह इस नंबर पर या फिर WhatsApp भी कर सकते हैं हम आपको फिर से डेमो दिखा देगे और आप हमारी सेनल को like और subscribe करना मत बुलिएगा क्योंकि हम इस सेनल पर free में buy and sell signal आपको live में बताते रहते हैं धन्यवाद दोस्तों चाहिए हैं